ये आज मैं आपको बताऊंगी सिर्फ ऊपर का जो belt का पार्ट होता है उसकी कटिंग कैसे की जाती है। यहाँ पे साइज है 38, ठीक है। 38 का पहले थर्ड भाग करेंगे। ये मैंने यहाँ पे सिलाई के लिए एक्स्ट्रा छोड़ दिया है पहले ही। 38 का थर्ड भाग करेंगे, ये होगा 12.5 इंच। ये मैंने 12.5 पे पॉइंट लगा दिया फिक्स, ठीक है। यहाँ पे मैं शोल्डर जैसे ले रही हूँ 5.5 इंच, तो ये मैंने 5.5 में फिक्स पॉइंट लगाना है, पूरा 5.5 ही लेना मुझे। मैंने 5.5 पे पॉइंट लगा दिया है। जो नेक विड्थ था वो मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2.5 इंच। अब यहाँ से मुझे जो आगे का नेक है वो 6 इंच लेना, तो यहाँ पे मैं 6 इंच पे पॉइंट लगा देती हूँ। अब आप इस नेक को इस प्रकार से ड्रॉ कर लीजिए तो आपका नेक ड्रॉ हो गया है। अब यहाँ से फिर आप 5.5 पे पॉइंट लगाइएगा और यहाँ से आप लीजिएगा 6.25 इंच, आर्मोल 6.25, या फिर आप लीजिएगा अगर आप शेप कटिंग करते हो तो 6.5 इंच। तो ये हो गया 6.5 इंच। और यहाँ पे मैं हल्का सा शेप लगाऊंगी, बिल्कुल हल्का, जैसे कि 1/4 इंच, ठीक है। अब यहाँ पे हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 9.5 इंच प्लस आधा इंच डाट के लिए, तो ये 10 इंच। ये हो गया मेरा 10 इंच। 2 इंच का मार्जिन होगा, तो ये हमारा हो गया 2 इंच का मार्जिन पॉइंट, ठीक है। अब नीचे यहाँ पे आएंगे, ये वाली जो लाइन है ना, ये हमारे नीचे की होगी टक्स की। यहाँ पे हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट 9.5 इंच, यहाँ से आपको पूरा नहीं दिखाई दे रहा है और यहाँ से हम आपको बता देते हैं। यहाँ से हो गया चेस्ट का फोर्थ पार्ट 9.5, 1 इंच मैं एक्स्ट्रा ले रही हूँ यहाँ पे। कितना लिया, 10.5 इंच। 10.5 इंच को मैं यहाँ पे मिला देती हूँ ऊपर के पॉइंट्स में और 2 इंच का मार्जिन लूंगी, मार्जिन को मैं मिला दूंगी मार्जिन के पॉइंट्स में। यहाँ पे यहाँ तक तो हो गया है, ठीक है ना। अब सबसे पहले हम यहाँ पे राउंड शेप लगा देते हैं आगे का, तो ये मैं लगाऊंगी 0.75 इंच का, तो यहाँ पे ये 0.75 इंच का पॉइंट लगा करके और मैंने ये आगे के पार्ट्स का राउंड शेप लगा दिया है, हो गया है। अब यहाँ पे हम फर्स्ट डार्ट लेंगे। फर्स्ट डार्ट के लिए देखिए चेस्ट का 10वां भाग 3.75 इंच, 38 है तो 3.75 हो गया ना, और फिर half inch extra, half inch plus half inch, 4.25 inch पे हम फर्स्ट डार्ट लगाएंगे। ये फर्स्ट डार्ट होगी। फर्स्ट डार्ट हमें कितनी लगानी है देखो, सबसे पहले तो आप ऊपर से टक्स लीजिएगा इस साइड में 9.75 या 10 इंच, तो हम यहाँ पे मैं यहाँ पे 10 इंच ले रही हूँ। ये 10 इंच पे मैंने टक्स पॉइंट लगा दिया है, ठीक है ना। आप ये ध्यान रखिएगा, ये सिलाई का मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया हुआ है, नीचे के पार्ट्स में आपको कुछ नहीं लेना है। अब यहाँ पे आपने एक्स्ट्रा कितना लिया था, 1 इंच लिया था, 9.5 था, 10.5 लिया था। यहाँ पे ऐड कितना करना है, 1.5 इंच करना है।
0.75 इंच इस तरफ और 0.75 इंच इस तरफ। belt के पार्ट में एड एक्स्ट्रा क्यों करते हैं, ये बात आप समझिएगा यहाँ पे कि belt के पार्ट में क्या होता है, ये आपका चेस्ट है, यहाँ पे आपको 38 चाहिए। ये आपका चेस्ट का लास्ट जहाँ पे आपका belt जॉइंट होता है, चेस्ट को कवर करता है, कंट्रोल करता है कि इससे नीचे आपका चेस्ट ना रहे और ये आपके चेस्ट के ऊपर भी ना चढ़े। ये जो belt की सिलाई है ना, ये चेस्ट के ऊपर भी ना चढ़े और जो आपके belt जो है ना वो बिल्कुल सही जगह फिटिंग रहे। तो इसके लिए आप इसको कम करेंगे। यहाँ पे तो हमें ज्यादा चाहिए, यहाँ पे कम इसलिए चाहिए क्योंकि ये सिलाई हमारी belt के ऊपर नहीं ज्यादा होगी। यहाँ तक जितना यहाँ पे है उतना ही अगर यहाँ पे होगा तो ये पार्ट ऊपर भी आ सकता है, ऊंचा भी चढ़ सकता है। अगर यहाँ से कम होगा तो वो चेस्ट के नीचे कंट्रोल रखेगा, ठीक है ना। तो इसलिए यहाँ पे इसको कम किया जाता है। ये दूसरी डार्ट करेंगे हम यहाँ पे, और ये मैं लूंगी आधा इंच की, क्वार्टर इंच इस तरफ और क्वार्टर इंच इस तरफ की। तो आप इस दोनों पॉइंट को यहाँ पे मिला दीजिएगा सेंटर में ऐसे, ठीक है। तीसरी डाट हम लेंगे इस तरफ में, ये लूंगी मैं 0.75 इंच की और इसकी लेंथ लिए मैंने 7 इंच की। फोर्थ डाट में यहाँ पे लूंगी 2.5 इंच की और ये लूंगी मैं सिर्फ आधा इंच की। चारों डाट कंप्लीट हो गई यहाँ पे, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, ठीक है ना। 1.5 इंच की, 0.75 इंच की, हाफ इंच की, हाफ इंच की। स्टिचिंग लेने से पहले आपको ये जो साइड है ना, यहाँ पे आपको राउंड लगाना होता है आधा इंच का। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं और यहाँ तक इस प्रकार से इसको शेप कटिंग कर लेते हैं, ठीक है ना। और ये कैसे कटिंग होता है ये आप देखिएगा। इस प्रकार से मैं इसको शेप को कटिंग कर देती हूँ यहाँ पे। और ये शेप हम अपनी नीचे वाले belt में इसी प्रकार का शेप कटिंग करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। अब हम सबसे पहले इसकी स्टिचिंग लेंगे। आप इसको ऐसे फोल्ड कीजिए और ये जो आपकी 0.75 इंच का पॉइंट है यहाँ से और सेंटर तक की सीधी स्टिचिंग ले लीजिए। डबल स्टिचिंग हो गई है। दूसरी जो डाट है हमारी वो टोटल आधा इंच की होगी, नेक लाइन वाली या हुक पट्टी वाली। तो इसको हम क्वार्टर इंच की करेंगे तो ये टोटल हो जाएगी हाफ इंच की हो गई है। अब हम आपको तीसरी डाट दिखाते हैं और ये हमारी टोटल होगी 0.75 इंच की। तो इसको हम क्वार्टर इंच से थोड़ा सा ज्यादा फोल्ड किया है। और कहाँ तक लेना है ये हमें, देखो इसको हमें यहाँ तक लेना है। इसकी जो लाइन है वो थोड़ा ऊपर है और हम इसको यहाँ तक जो 7 इंच का पॉइंट है वो यहाँ तक ले रहे हैं। फिर हम इसकी डबल स्टिचिंग ले लेते हैं।
अब हम ये फोर्थ डार्ट लगाएंगे आर्म होल साइड की, और ये हमारी क्वार्टर इंच की होगी, टोटल हाफ इंच की हो जाएगी। तो ये चारों बार डार्ट कंप्लीट हो गई है और जो ऊपर का आपका belt का पार्ट है बिल्कुल रेडी हो गया है। अब आप इसको देखिएगा कि ये कैसे रेडी हुआ है। ये देखिए, ये हमारा belt का जो पार्ट्स है इस तरह से बिल्कुल रेडी है। तो अब देखिए आई है बारी क्रॉस पट्टी कटिंग करने के नीचे की। तो इसको हमने कितना लिया था, 12.5। अब 12.5 इंच हमने लिया था, तो हमारा जो टोटल लेंथ कितनी लेनी होती है Blouse की, ये पार्ट देखो, ये हमारा बैक साइड है इसी Blouse का। इसकी मैंने टोटल लेंथ जब कटिंग की थी तो ली थी मैंने 15 इंच, ठीक है ना, 15 इंच ली थी। तो ये अब तैयार कितना है, 14 इंच तैयार है। क्यों? क्योंकि देखो क्वार्टर इंच यहाँ पे नीचे की सिलाई में चला गया और ये क्वार्टर इंच यहाँ ऊपर की सिलाई में चला जाएगा, तो ये 14 इंच रहेगा, ठीक है ना। इसी तरह से आपको इसको भी लेंथ में कितना 14 इंच तैयार करना होता है, तो आप हाफ इंच एक्स्ट्रा ले सकते हैं, या फिर आपने बैक साइड में 1 इंच लिया तो आप इसमें भी 1 इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा लेंथ के अंदर। ये सब किसके अंदर, जितना हम लेंथ में बैक साइड पार्ट्स को एक्स्ट्रा लेते हैं उतना ही आगे के पार्ट्स में लेंथ में तैयार लेंथ रखने के लिए जितना एक्स्ट्रा लेते हैं बैक साइड में उतना ही आगे में भी लेते हैं। तो वहां पे बैक साइड की कटिंग स्टिचिंग में मैंने 1 इंच एक्स्ट्रा लिया था, तो यहाँ पे भी मैं 1 इंच एक्स्ट्रा लूंगी। बैक साइड में मुझे 14 इंच की लेंथ तैयार चाहिए, तो यहाँ पे मुझे 14 इंच की लेंथ तैयार चाहिए, तो लेना कितना है टोटल 15 इंच। तो यहाँ पे मैंने आपको पता है 12.5 इंच, यहाँ पे मैंने 12.5 इसकी लेंथ ले ली थी और इसकी सिलाई का मैंने इसी में एक्स्ट्रा लिया था, आपको पता होगा। तो ये अभी लाइन पड़ी है, ये मैंने स्टिचिंग का यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया था और ये टोटल जो लेंथ ली थी वो थी 12.5 इंच। 12.5 इंच आप लेते हो तो आपकी लेंथ यहाँ पे तैयार कितनी रहती है ये भी देखिए आप, ये लेंथ तैयार रहती है आपकी यहाँ पे स्टिचिंग करने के बाद ऊपर के देखिए आप छोड़ने के बाद में, और ये 11 इंच तैयार रहेगा, 1.5 इंच वो चला जाता है लगभग। तो आप देखिए 0.75 इंच तो इसमें चला गया, क्वार्टर इंच इसमें चला गया, क्वार्टर इंच इसमें चला गया।
पट्टी के लिए देखिए लीजिएगा 8 इंच, फिर क्वार्टर इंच हो गया 8.25 इंच, क्वार्टर इंच जो सिम करते हैं ना हुक पट्टी और गलाई पट्टी, वैसे 2 इंच का मार्जिन, ठीक है। लेंथ हम लेंगे इसकी 3 इंच, 2.5 इंच तो हो गई हमारी जो लेंथ हम लेते हैं, जैसे 12.5 का ऊपर का पार्ट हो गया तो 2.5 इंच का नीचे का हो गया। टोटल जैसे लेंथ लेते हैं ना 15 इंच, तैयार कितनी रहती है 14 इंच, तैयार करने के लिए 15 इंच लेते हैं। तो 12.5 का मैंने ऊपर का पार्ट निकाल दिया तो नीचे रहा 2.5 इंच का, तो ये 2.5 इंच आधा इंच का सिम के लिए 3 इंच हो गया, 3 इंच का। अब इसको स्ट्रेट मिला दो। यहाँ पे आपको कितना चलना है, यहाँ पे सॉरी ऊपर वाली लाइन थी इसमें मिला दिया है, ऊपर में मुझे चलना है 0.75 इंच का यहाँ पे, और ये राउंड शेप लगा देंगे ऐसे, जैसे कि मैंने उसमें कटिंग किया था ना वो वाला राउंड शेप यहाँ पे मैंने ये लगा दिया है। और इसको हम तिरछा ऐसे मिला देंगे और इसको भी तिरछा ऐसे मिला देंगे, तो ये आपकी यहाँ पे क्रॉस पट्टी कटिंग हो गई है।
तो अब आप देख सकते हैं कि ये हमारी क्रॉस पट्टी है। और अब मैं आपको पूरे पार्ट्स जो है वो भी चेक करके बताऊंगी कि कैसे आपको जो होती है आपकी सही होती है। अब ये हमारा जो पार्ट्स है ही आप देख रहे हो, और यहाँ पे ये हमारी क्रॉस पट्टी बिल्कुल जो है थोड़ी सी इसमें एक्स्ट्रा है, तो इसको हम अलग से निकाल देते हैं क्योंकि हमें इतना नहीं चाहिए। तो ये हमारी नीचे की क्रॉस पट्टी हो गई, बिल्कुल बराबर है। अब आप इसकी लेंथ और इसकी लेंथ भी चेक कीजिएगा। अब यहाँ पे देखते हैं मार्जिन साइड में ये, और यहाँ पे भी इसकी जो सिलाई है तो दोनों पार्ट्स की सिलाई है वो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं। देखो ये एक साइड की सिलाई और ये दो पार्ट्स की सिलाई टोटल दोनों के नीचे ऐड हो गई ना। या फिर आप इन दोनों को ऐसे कर दीजिए, चलिए बिल्कुल बराबर है आपके पार्ट्स, आप नीचे से देख रहे हैं सिलाई, ये नीचे की सिलाई में मैं इसको स्टिचिंग करूंगी तो ये इतना वहां पे चला जाएगा। तो अब आप देखिए एक पार्ट्स को लेते हैं। अब आप देखिए इनको बराबर मिला करके मेजरमेंट बहुत देखना जरूरी है। काफी बहनों के किसी के छोटे हो जाते हैं, किसी के बड़े हो जाते हैं, क्यों हो जाते हैं भाई। तो अब देखिए आप नीचे की सिलाई में ये इतना जाएगा, ठीक है, और इसकी सिलाई में मैंने यहाँ पे इतना रख दिया है और इसकी सिलाई का ये इतना कर दिया है। तो ये तो दोनों सिलाई में चले जाएंगे, ये दोनों बराबर यहाँ पे बिल्कुल इनका पॉइंट आएगा, स्टिचिंग का पॉइंट ये चलेगा, और ये नीचे की सिलाई में आपका जैसे लाइनिंग ऊपर वाला पार्ट्स आप ज्वाइंट करोगे तो चला जाएगा। यहाँ से आप देखिए आर्मोल बिल्कुल बराबर पार्ट्स में है। तो इस प्रकार से हम जो है क्रॉस पट्टी मैंने आपको काटना अलग से बताया है कि किस प्रकार से आप क्रॉस पट्टी की कटिंग करना आपको चाहिए। तो बिल्कुल बराबर कटिंग किया है कमर के अकॉर्डिंग, और ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल बराबर आया है, यहाँ पे बिल्कुल बराबर आया है, कोई भी पार्ट्स आपका छोटा बड़ा नहीं होगा। अब हम इसी के अकॉर्डिंग और ये जो पार्ट्स है ना इसमें कटिंग कर लेते हैं बिल्कुल बराबर में, थोड़ा सा दोनों पार्ट्स बिल्कुल बराबर कटिंग हो गए हैं। अब हम नीचे से एक स्टिचिंग लेंगे। सबसे पहले ये नीचे वाली तो दोनों की एक एक स्टिचिंग लेंगे, वो भी कहाँ से, नीचे की साइड में। तो यहाँ से आप इसकी एक एक स्टिचिंग ले लीजिए, ये वाली देखिए मैंने नीचे की एक स्टिचिंग ले ली है, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, देखो यहाँ से आप इसको नाखून से ऐसे हल्का सा चीर लेंगे, ठीक है। अब आप इसको ऐसे देखेंगे कि आपका लाइनिंग का पार्ट्स अंदर की ओर है ना, बिल्कुल जी अंदर की ओर है, बाहर ओपन में नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब हम इसकी ऐसे यहाँ पे स्टिचिंग लेंगे। कैसे लेंगे, तो ये देखिए ये आप ऐसे रखिए इसको, और ये जो कॉर्नर है ना, जो राउंडिंग जो हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया था, यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे थोड़ा सा आगे की ओर, और यहाँ पे आप इसको स्टिचिंग लीजिएगा। इसको आपको ऐसे थोड़ा सा फोल्ड कर देना है।
बिल्कुल बराबर आपका जो पार्ट्स है इस मेजरमेंट से आपको बिल्कुल सही आपकी कटिंग होगी, बिल्कुल सही आपकी स्टिचिंग होगी। वन स्टिचिंग ले लिए ना, अब आपको सेकेंड स्टिचिंग के लिए क्या करना होगा, इनको ऐसे ऐसे फोल्ड करके, ऐसे ऐसे फोल्ड करके और यहाँ पे आपको लाइनिंग के पार्ट्स के साथ में स्टिचिंग, लाइनिंग के पार्ट्स को आप खींचेगा मत, वरना ये वाला पार्ट्स बढ़ जाता है, बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि एक तो यहाँ पे राउंड शेप ऐसे गोलाई होती है, तो इसको आपको क्या करना है, सिर्फ इस प्रकार से धर के और स्टिचिंग लेनी होती है, सिर्फ ऊपर रख के, खींचना तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये जो कटिंग किए हुए होते हैं ना पार्ट्स, ये बढ़ जाते हैं, इसलिए आपको खींचना नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसकी स्टिचिंग अंडर पिकिंग ले ली है और अब मैं इसको ऑन कर लेती हूँ। इसी प्रकार से आप दूसरा पार्ट्स भी तैयार कर लें। इस पार्ट्स आपके आमने सामने के होने चाहिए, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर लिया और मैं इसको आयरन करूंगी। इसके बाद में हुक और गलाई की पट्टी स्टिच करूंगी।
देखिए मैंने हुक और गलाई की पट्टी स्टिच कर ली है और हुक की पट्टी पे मैं यहाँ पे तुरपाई लगाऊंगी, इसलिए मैंने यहाँ पे इसकी स्टिचिंग ले ली है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने पाइपिंग विदाउट कर्ड किया, ये विदाउट। तो मैंने आपको दोनों पार्ट्स की कटिंग स्टिचिंग फुल बताई है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.
Stitching ले लेते हैं, यहाँ पे शोल्डर जॉइंट कर लेते हैं।